आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, तो आज का हमारा क्वेश्चन है what is the position of the object for which the image formed by a concave mirror is virtual, erect and magnified. तो इसके लिए हमें पता है हमने सिक्स केसेस स्टडी किए हैं कनकेव मिरर के, तो उनमें से जो केस लगता है तो इसका आंसर है object when placed between F and O, mirror की बात हो रही है, F and P of a concave mirror produces a virtual, erect and magnified image. ठीक है, ये वो लास्ट सिक्स केस है जब हम लोग ऑब्जेक्ट को पोल और फोकस के बीच में रख देते हैं और उस केस में हमें एक मैग्नीफाइड, virtual और इरेक्ट इमेज दिखने लगती है। तो हम ज़रा इसका डायग्राम देख लेते हैं एक बार। ठीक है, तो हमने ये बना लिया एक कनकेव मिरर, ठीक है, जिसमें ये रहा पोल, ये है प्रिंसिपल एक्सिस, इस पॉइंट को हम फोकस बोल देते हैं, इस पॉइंट को सेंटर ऑफ कर्वेचर बोल देते हैं, और यहाँ पे हमारे पास है एक ऑब्जेक्ट। ठीक है, तो इस ऑब्जेक्ट की एक लाइट रे इस कर्वेचर के हिसाब से बना लेते हैं, देखो इधर से जाएगी और रिट्रेस करेगी अपना पाथ, और एक लाइट रे यहाँ से भेज देते हैं। ठीक है, ये वाली जो लाइट रे है simply angle I is equal to angle R को फॉलो करते हुए जाएगी, और हमें ऐसा लगेगा कि दोनों लाइट रेस यहाँ कहीं पीछे मीट कर रही हैं। तो हमें क्या लग रहा है कि यहाँ एक रियल ऑब्जेक्ट का एक virtual इमेज बन गया है जो कि इससे मैग्नीफाइड भी है, ठीक है, और इरेक्ट भी है। तो I hope अब ये क्वेश्चन सबको समझ में आ गया होगा कि जब कोई ऑब्जेक्ट पोल और फोकस के बीच में रख दिया जाता है एक कनकेव मिरर के, तो वो virtual, इरेक्ट और मैग्नीफाइड इमेज बना के दिखाता है। ठीक है, और इसी कॉन्फ़िगरेशन में हम लोग कॉन्केव मिरर को मैग्नीफाइंग मिरर की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। ओके, तो I hope ये क्वेश्चन सबको क्लियर हो गया होगा, ईजी था, राइट। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।